क्रशी उपज मंडी में तौल पहले कराने को लेकर किसानों में विवाद, मंडी परिसर में एक ही धर्म काटा होने से तौल करने में समय लगता है विवादों और अनिमितिताओं के आरोपों में फसी इंदरगड करशी उपज मंडी में कोई ना कोई समस्या रोज सामने आ रही है मंडी प्रिशाशन को अभी पुराने आरोपों से छुटकारा मिल ही रही पाया कि मंडी में किसानों ने तौल काटे को लेकर नए आरोप मंडी प्रिशाशन पर लगाते हुए हंगा मगर दिया किसानों ने मंडी परिसर इसे धर्मकाटे पर किसानों को फसल तॉलने में गड़ तॉल का आरोप लगाया और कहा कि किसानों को फसल तुलाने के लिए घंटो लाइन में खड़े होकर करना पड़ता है मंडी परिसर के बाहर दो अनि धर्मकाटे लगे हुए हैं लेकिन मंडी वयपारी बाहर लगे अनि धर्मकाटों के तुलाई पर्ची को नहीं मानते साथ ही किसानों ने बताया कि दर्मकाटा पर नियुकती कर्मचारी कई बार पक्षपात पोड़ रवया अपनाता है और बाद में आने किसानों की फसल पहले तॉल देता है जिसे मंडी में किसानों के बीछ लडाई जगड़ा हो जाता है ऐसा ही मामला आज सामने आया है जब क्रशी उपज मंडी में सैक्टो ट्रेक्ट टॉली में अपनी फसल बेजने किसानों की भेडा गई समय पर तॉल नहीं करने पर किसानों ने तॉल काटे परहंगामा खड़ा कर दिया मामला बढ़ते देख मंडी प्रिशाशन ने ड्याल हेंट्रेट को फोन किया तब कहीं पुलिस ने आकर मामला शांत कराया मुत भी महंधो रहा है ना बैपारी मानल रहा है एक ही काटा हां मंडी मंदी के बाहर कहीं प्रिशाश ने जाईए किसान सुतंत्रे मंडी बाहर कहीं नहीं के ला सकता है कि उनका कहना है कि मंडी औव बेटारी कहतेजिए कि नहीं अंजडरी तो ला जय कूझ के लां। दोनों उसते लां ऑंस बाहर तोला ये बेटारी करते हैं ये इल का दूर के वाले हना था टॉपाहि है यह परेशानी का दूर थे यह था। कि पहती है यह से ल defenders कि आंप आंक अमनी कारहे है। कि मनदी यह सरे। नहीं पहर की नहीं जहीं मान का रहा है जहीं मान का रहा है प्यापारी कह रहा है कि मंदी ब्यापारी प्यापारी कह रहा है प्यापारी